अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ खट्टे छोले की रेसिपी। ये बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही स्वाद की बनती है और इसको मक्का की रोटी से खाया जाता है। रसे वाला होता है, ये ग्रेवी वाला होता है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है धनिया पत्ती और लाल मिर्ची ली है मैंने और हरी मिर्ची भी ली है। उसके बाद यहाँ पर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। फिर यहाँ पर मैंने थोड़ी सी प्याज कट करके ऐड कर दी है और जीरा ऐड कर दिया है। अब इन सबको हम मिक्सर में पीस लेंगे। मसाला हमारा पीस के तैयार हो चुका है। अब हम छोले भी पीस लेंगे। तो ये है हरे चने, इसको भी हम पीस लेंगे मिक्सी में। बिल्कुल बारीक नहीं करना है हमको, सिर्फ एक ही बार इसको बटन ऑन ऑफ कर देना है। इस तरीके से पीस के तैयार है। थोड़े हरे चने मैंने साइड में रख लिए हैं। अब हम मसाला बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है एक कढ़ाई, उसमें ऐड कर दिया है ऑयल। वो गर्म होने के बाद यहाँ पर तेज़ पत्ता ऐड कर दिया है मैंने। इसका कलर चेंज होने के बाद मैंने जो मसाला पीसा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, इसे चलाते रहेंगे ताकि ये जो मसाला है वो लगे नहीं कढ़ाई में। कुछ देर अब हम इनको भून लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हरी और लाल मिर्ची अखी ली है और उसको मिक्सी में पीसा है। हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है मैंने यहाँ पर। इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस हम बिल्कुल धीमी ही रखेंगे ताकि हमारा मसाला चेटे नहीं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसे और भून लेंगे। पाँच से सात मिनट तक हम इसे धीमी आंच पर भून लेंगे। चलाते रहेंगे कि हमारा ये जो मसाला है वो चेटे नहीं। जब आपका मसाला चेटने लगे तो हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसमें और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो हरी मिर्ची के छोले की रेसिपी है बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही अच्छा स्वाद देता है ये। और हमारे झाबुआ ज़िले में आदिवासी इलाके में इसे बहुत शौक़ से खाया जाता है और ये सबकी पसंदीदा सब्ज़ी है, होती है। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, मसाले को भून लेंगे और अगर आपको लगे कि ये चिपकने लगा है तो हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसको भून लेंगे। पाँच से सात मिनट तक धीमी आंच पर भून लेंगे हम इसे। और जब हमारा मसाला भून जाएगा तो हम इसमें छोला ऐड कर देंगे।
मसाला हमारा यहाँ पर भून चुका है, आप देख सकते हैं सारा ऑयल ऊपर आ चुका है। आप चाहें तो इसे स्मेल भी ले सकते हैं, इसको सूंघ कर भी आप पता कर सकते हैं, क्योंकि अगर मसाला नहीं भुना होगा तो इसमें से कच्चा कच्चा हरी मिर्ची का स्मेल आएगा। और अगर भून गया होगा तो मसाले जैसी खुशबू आएगी। यहाँ पर मैंने थोड़ा गरम मसाला ऐड कर दिया है, एवरेस्ट का चिकन मसाला ऐड किया मैंने यहाँ पर थोड़ा, और उसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें हरे चने मिक्स कर दिए। कुछ हरे चने मैंने ऐसे निकाल लिए थे और कुछ को बारीक पीस लिया था। अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसको मसाले में और चला लेंगे। इससे पहले मैं अपने चैनल पर दही वाले हरे चने की रेसिपी भी लेकर आई थी और इस रेसिपी को हम छाछ से बनाएंगे। वो ग्रेवी वाला नहीं था, वो भुना हुआ था और ये थोड़ा ग्रेवी वाला बनता है, जैसे दाल बनती है ना उसी टाइप का बनता है ये। बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में, आप ज़रूर बनाइएगा। छोले को हम भून लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसको चला लेंगे ताकि ये चेटे नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल सूखा सूखा था ना, इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और जब हमारे छोले भून जाएंगे तब तक हम इसको पका लेंगे। यहाँ पर अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ छाछ। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास के आसपास इसमें छाछ ऐड कर दी है। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एकदम अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आपकी छाछ ज़्यादा खट्टी है तो आप अपने हिसाब से ऐड करना। ये जो छाछ है ये फ्रेश है, इसलिए ज़्यादा खट्टी नहीं होती है, इसलिए मैंने इतना सारा ऐड किया है। छाछ अगर खट्टी हो तो आप कम ऐड करना, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, आपको कितना खट्टा पसंद है। थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी मैं इसमें और अब हम इसको पका लेंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पर हम थोड़ी सी बढ़ा देंगे और इसको हम चलाते हुए पका लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके का ये बनता है और इसको चावल और मक्का की रोटी के साथ बहुत पसंद किया जाता है।
सब्ज़ी में हमारा उबाल आ गया है और इसका आप एक दो दाने निकाल के चेक कर सकते हैं कि वो गले कि नहीं। और उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें धनिया पत्ती ऐड कर दूँगी। तो खट्टे छोले यहाँ पर हमारे बनकर तैयार है। बहुत ही आसान रेसिपी है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। कड़ी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका, तो आप ज़रूर बनाइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और लाइक और कमेंट ज़रूर करना। ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।